कांग्रेस ने शनिवार को महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के लिए 23 उम्मीदवारों की दूसरी सूची जारी की है। ताजा सूची में कांग्रेस ने बीजेपी उम्मीदवार मोहन मते के खिलाफ दक्षिण nagpur से गिरीश कृष्णराव पांडव को उम्मीदवार बनाने की घोषणा की है। उम्मीदवारों की ताजा सूची के साथ ही कांग्रेस पार्टी अब तक 71 सीटों पर उम्मीदवारों की घोषणा कर चुकी है, जिसमें सभी की निगाहें लगी थी दक्षिण nagpur की सीट पर, जहां गिरीश पांडव के नाम की घोषणा होते ही पांडव के ऑफिस के सामने कार्यकर्ताओं ने ढोल बजाकर पटाखे फोड़कर जश्न मनाया। इस दौरान कार्यकर्ताओं से संवाद साधा है, आइए डालते एक नजर।
विधानसभा चुनाव 2024 के लिए दक्षिण nagpur की महाविकास आघाड़ी की सीट जो है वो जाहिर हो चुकी है, घोषित हो चुके हैं। गिरीश पांडव ये जो कांग्रेस के नेता है, इन्हें ये सीट गई है। हमारे साथ कार्यकर्ता है, उनके ऑफिस के बाहर जो है जल्लोष किया जा रहा है। कार्यकर्ताओं से जानते हैं कि क्या कहना चाहोगे आज?
हमको बड़ी खुशी है कि गिरीश भाऊ को टिकट मिले और हमको पता ही था कि गिरीश भाऊ को टिकट मिलना ही है, क्योंकि उनके 15 साल की मेहनत की वजह से आज उनको सफलता मिली है और महायुति सरकार ने पूरा उनको साथ दिया है। बस यही कहें कि मैं दो।
बहुत दिनों से चर्चाएं चल रही थी, बहुत नामों पर अटकलें हो रही थी। गिरीश पांडव का आज ये टिकट जाहिर हुए दक्षिण nagpur से, क्या बताओ?
हमारे को मालूम था भाऊ का कार्य बहुत अच्छा है। 15 साल से जो भी काम करते भाऊ करते। हमारे को आमदार के पास जाने को कोई मतलब नहीं था। हमारे पहले भी आमदार थे वही, अभी तो टिकट मिलता, अब तो पक्के आमदार हो गए हमारे भाऊ।
हम देख रहे हैं कि मोहन मते यहाँ के सिटिंग विधायक है, रनिंग विधायक है, क्या बताओगे उनके खिलाफ लड़ाई होने वाली है गिरीश पांडव इनकी, क्या बताओगे इस चुनाव को?
ये एक्चुअली 5 साल से ये दक्षिण nagpur में माफिया राज चालू है, क्योंकि सब माफिया कार्यकर्ते, लोक प्रतिनिधि, जो छोटे छोटे लोक प्रतिनिधि है, उनके कोई काम नहीं हुए और माफिया इस 5 साल में आगे बढ़ गए है। ये एक्चुअली कैसा है कि ये पब्लिक को पसंद नहीं है। ये दक्षिण nagpur सामान्य लोगों का मतदार संघ है और यहाँ सब नौकरी पेशा करने करने वाले लोग रहते हैं। लोगों के काम नहीं होना, लोगों से कोई।
बिल्कुल बिल्कुल, क्या बताओगे आज के दिन?
आज के दिन तो कार्यकर्ता में ऊर्जा का संचार है। हमारे नेता ने 5 साल बहुत मेहनत करे और जो भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट है उनकी जमीन के ऊपर अब विदाई तय है और वो हारना तय है। और गिरीश पांडव को टिकट मिलने से कार्यकर्ता में दक्षिण nagpur में ऊर्जा का संचार है। 100%
हम देख रहे हैं कि गिरीश पांडव के कार्यकर्ताओं में जो है यहाँ पे बड़ा उत्साह दिखाई दे रहा है। यहाँ ढोल ताशे बजाकर फटाके फोड़कर ये जश्न मनाया जा रहा है। 20 नवंबर को चुनाव होने और 23 नवंबर को रिजल्ट आएगा, उसके बाद पता चलेगा कि यहाँ का राजा कौन बनता है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ मैं क्षितिजा देशमुख, BCN news nagpur.